हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए 2022 की ईयरली रीडिंग। तो सबसे पहले wish you all a very very happy new year. I really wish कि 2022 आप लोगों के लिए ढेर सारी खुशियां लेकर आए और जो भी आपकी विश है, जो भी आपकी डिज़ायर है, वो 2022 में ज़रूर मैनिफेस्ट हो। तो देखिए, इंट्रो थोड़ा सा लंबा हो सकता है और अगर आप डायरेक्टली अपनी रीडिंग से शुरू करना चाहते हैं तो नीचे टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। और स्पेसिफिकली आपकी रीडिंग शुरू करने से पहले एक नज़र इन जनरल 2022 पे डाल लेते हैं। तो देखिए, जब हम 2022 को टोटल करते हैं we get number 6 और नंबर 6 न्यूमरोलॉजी में वीनस यानी कि शुक्र ग्रह का होता है। शुक्र ग्रह कंफर्ट, लग्जरी लाइफस्टाइल को रिप्रेजेंट करते हैं, फन, मज़ा, मस्ती, एंटरटेनमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग और व्हीकल्स को भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखिए, या तो इन्हीं सब चीज़ों पे हमारा फोकस 2022 में रहने वाला है या फिर ये चीज़ें डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमारी लाइफ में ऐड हो सकती हैं। और देखिए, अगर आपका प्रोफेशन भी इन्हीं सब में से है तो आपकी प्रोफेशनल लाइफ भी 2022 में काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही है। और देखिए, शुक्र की राशियां होती हैं Libra एंड टॉरस। शुक्र के मित्र हैं सैटर्न एंड मरकुरी। सैटर्न और मरकुरी की राशियां हैं Capricorn, Aquarius, Virgo and Gemini. और इन राशियों के लिए भी 2022 काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। और अगर आपका नेम नंबर या फिर डेट ऑफ बर्थ का टोटल 369 है तो आपके लिए भी 2022 अगेन मैं कहूँगी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि बाकी लोगों के लिए अच्छा नहीं रहेगा। अगर हम पिछले 2 सालों से कंपेयर करें तो 2022 अगेन काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन जिन राशियों को मैंने अभी मेंशन किया, या फिर से अगर आपका नेम नंबर या फिर डेट ऑफ बर्थ का टोटल 369 है तो आपके लिए थोड़ा सा खास अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए, दूसरी बात, I truly believe that nothing is written on the stone और कुछ भी फिक्सेटेड नहीं होता है। और देखिए, इस रीडिंग को आप एज गाइडेंस ही लें, क्योंकि देखिए जो भी इस रीडिंग में आप देख रहे हैं, अगर आपको बहुत अच्छा लगता है देख के या फिर आपको लगता है कि यही आप 2022 में अपनी लाइफ के लिए चाह रहे थे तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन कहीं पर भी आपको ऐसे लगता है कि भाई ये तो आप 2022 के लिए या फिर अपनी लाइफ के लिए नहीं चाह रहे थे, तो वहीं पे आपने पॉज करके थोड़ी सी चेकिंग करनी है। क्योंकि देखिए, ये रीडिंग जो भी आपकी करंट एनर्जीज़ हैं, जो भी आपके एक्शंस हैं, बिहेवियर है, उसी के बेसिस पर एक प्रोबेबल आउटकम है, ये 100% नहीं है।
इनफैक्ट देखिए, कोई टैरो कार्ड रीडर, कोई एस्ट्रोलॉजर आपको 100% नहीं बता सकता, क्योंकि nobody is God, we all are human beings. और देखिए ह्यूमन बीइंग्स का एक लिमिटेड विजन होता है। तो देखिए फिर से इस रीडिंग को आप एज गाइडेंस लें और कभी भी आपको लगे कि भाई you know ये आप 2022 के लिए अगेन नहीं चाहते हैं, तो आपने अपनी चेकिंग करनी है कि आपके गोल्स के साथ आपके एक्शंस, आपके थॉट्स, आपके बिहेवियर्स अलाइन हैं या नहीं हैं। क्योंकि देखिए हम सब लोगों की लाइफ का मसला ही ये है, हम चाहते कुछ और हैं, सोचते कुछ और हैं, कहते कुछ और हैं, बोलते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, और इसीलिए हम अपने गोल्स को भी नहीं अचीव कर पाते। फॉर एग्जाम्पल देखिए, मैं स्विट्ज़रलैंड जाना चाहती हूँ और मैं गोवा के बारे में सोच रही हूँ, गोवा की टिकट्स देख रही हूँ, गोवा के रेस्टोरेंट्स या फिर होटल्स देख रही हूँ, तो बहुत सारे चांसेस हैं कि मैं गोवा ही जाऊँगी और फिर देखिए मैं परेशान होंगी। इसी तरीके से हमारा गोल कुछ और होता है, हम सोचते और करते कुछ और हैं। और देखिए अगर आपने 2022 में जाने से पहले इस चीज़ की चेकिंग करके इसको करेक्ट कर लिया तो कोई दुनिया की ताकत आपको आपका गोल अचीव करने से नहीं रोक सकती। और फिर से मेरी रिक्वेस्ट है कि इस रीडिंग को आप एज गाइडेंस लें और मेरी यही विश है कि जो भी आप अपने लिए 2022 के लिए चाहते हैं, ये रीडिंग उसी को क्रिएट करने में आपकी हेल्प करे, आपकी मदद करे। और इसी के साथ हम 2022 की रीडिंग शुरू करते हैं। तो लिब्राज, इससे पहले कि हम 2022 की रीडिंग शुरू करें, एक नज़र 2021 को देख लेते हैं कि ब्रॉडली स्पीकिंग 2021 में आप लोगों के लिए क्या रहा। तो फिर से देखिए 2021 को देखें तो यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स आप लोगों के लिए हैं knight of pentacles and maturity. और देखिए मैच्योरिटी का कार्ड तो बहुत ही क्लियरली कहता है कि जो भी 2021 की स्टार्टिंग में रहा, कहीं आपने बहुत मैच्योरिटी के साथ, बहुत समझदारी के साथ हर चीज़ को डील किया। और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स पेंटिकल्स के हैं और दोनों ही कार्ड्स एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करने की बात करते हैं। कहीं या तो मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल, पैसा या फिर मॉनेटरी चीज़ों पे फोकस करने की बात करते हैं, या फिर इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके का गेन होने की बात करते हैं। और देखिए कुछ ऐसा ही 2021 की स्टार्टिंग में भी आप लोगों के लिए रहा। तो फिर से मैं कहूँगी कि आपने बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक तरीके से हर चीज़ को डील किया। कहीं एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी अपनी लाइफ में लाने पे आपका फोकस रहा, या फिर कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आपकी लाइफ में आई। करियर, प्रोफेशनल लाइफ पे ज़्यादा फोकस रहता हुआ दिख रहा है।
और टैंजिबल मटेरियलिस्टिक पैसा या फिर मनी से रिलेटेड किसी लेवल पे एक फ़ायदा हुआ या फिर इन्हीं चीज़ों पे आपने फोकस किया। और देखिए जो भी 2021 की स्टार्टिंग में रहा, यहाँ पे नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि कहीं आपकी पैसिव एनर्जीज रहीं, कहीं लिब्रास आपने बहुत एक्टिवली या फिर बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं किया, किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करा। आप कहीं रुकते हुए, आप कहीं पॉज लेते हुए 2021 की स्टार्टिंग में मुझे दिख रहे हैं, जहाँ पे आप आगे बढ़ने से पहले और श्योर होना चाह रहे थे और ज़्यादा चीज़ों को समझना चाह रहे थे। या मैं कह सकती हूँ कि जब तक कि 100% श्योरिटी आपको नहीं मिल रही थी तब तक आप आगे नहीं बढ़े, तब तक आपने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लिए। और देखिए ये एनर्जी सब लिब्रास के लिए डिफरेंट लाइफ के एरियाज़ में रह सकती हैं। कुछ लोगों के लिए रिलेशनशिप से रिलेटेड रह सकती हैं, कुछ लोगों के लिए वर्क करियर से रिलेटेड रह सकती हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि किसी भी लाइफ के एरिया में अगेन ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं जहाँ पे आप रुक गए, जहाँ पे आपने पॉज लिया और और श्योरिटी और सिक्योरिटी you know आप लाना चाह रहे थे आगे बढ़ने से पहले। तो देखिए ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड, यानी कि प्रैक्टिकल, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड 2021 की स्टार्टिंग कहीं ठीक ठाक रही। और देखिए वेल बीइंग, हेल्थ पे भी काफ़ी सारे लिब्रास का काफ़ी फोकस रहा। और देखिए कहीं मिड ऑफ 2021 के लिए यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कुछ चेंजेस या तो आप लाना चाह रहे थे या फिर कुछ चेंजेस आए और इन्हीं चेंजेस से रिलेटेड कुछ मसले, कुछ इश्यूज, कुछ डिलेज भी रहे, कुछ चीज़ें पोस्टपोन भी हुई। और देखिए सरफेस लेवल पे जो भी हुआ, कहीं ये you know changes या फिर मैं कह सकती हूँ कि जो भी इश्यूज इन चेंजेस में आए उसकी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी काफ़ी एक शेयरिंग, काफ़ी एक केयरिंग एनर्जीज़ जो भी लोग आपके आसपास हैं या जो भी आपके लव्ड वंस हैं उनके साथ रहीं। आपने ज़्यादा अपने लव्ड वंस के साथ इंटरेक्ट किया, ज़्यादा आप मिले, ज़्यादा you know आपकी इन्वॉल्वमेंट मिड ऑफ 2021 में अगेन उनके साथ रही। और देखिए यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, अगेन मैं कहूँगी कि कुछ चेंजेस की बात करता है। तो या तो आप कुछ चीज़ों से आगे बढ़ना चाह रहे थे, नहीं बढ़ पाए, या फिर से मैं कहूँगी कि मूवमेंट को लेकर एक स्टक एनर्जीज रहीं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है।
कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अगेन किसी चीज़ से आप आगे बढ़ना चाह रहे थे, नहीं बढ़ पा रहे थे। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप सिंपली ट्रैवल करना चाह रहे थे। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि change of place, change of location, change of job, change of residence, change of team या फिर किसी भी चीज़ को लेकर या तो आप एक चेंजेस चाह रहे थे, नहीं हो रहे थे, या फिर कुछ चेंजेस अगेन मैं कहूँगी कि हो रहे थे लेकिन उनसे रिलेटेड कुछ मसले थे। और फिर से देखिए डीपर लेवल पे कहीं इन्हीं चीज़ों की वजह से या अदरवाइज़ भी एक शेयरिंग, एक केयरिंग वाली एनर्जीज आपके और आपके लव्ड वंस के बीच में रहीं। और देखिए कहीं एंड ऑफ 2021 के लिए यहाँ पे द वर्ल्ड का कार्ड कहता है कि कोई भी लाइफ का फेज़ आपका एंड हुआ और एक नई बिगनिंग हुई। और देखिए ये भी सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे और देखिए वर्ल्ड के नीचे यहाँ पे एग्जॉशन का भी कार्ड है। और देखिए ये कार्ड कहता है कि शायद आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, वो भी कहीं 2021 के एंड में कंप्लीट होती हुई दिख रही है। या मैं कह सकती हूँ कि फाइनली आपको लगा होगा कि भाई अब चीज़ें कंप्लीट हो गई हैं। और फिर से देखिए एक नया फेज़ आपकी लाइफ में शुरू हुआ। और यहाँ पे देखिए सबके लिए एंडिंग बिगनिंग डिफ़र कर सकती है। कुछ लोगों के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है जो एंड हुआ और कहीं you know आपने अकेले ही आगे बढ़ना चाहा या फिर किसी और रिलेशनशिप के साथ आपने आगे बढ़ना चाहा। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप में इश्यूज़ हो रहे थे, मसले हो रहे थे, कहीं वो एंड हुए और फिर उस रिलेशनशिप में ही एक नई बिगनिंग हुई। कुछ लोगों के लिए करियर से रिलेटेड हो सकता है कि कोई चीज़ एंड हुई और एक नई बिगनिंग हुई। कुछ लोगों के लिए कोई भी और लाइफ का एरिया हो सकता है, कोई आदत हो सकती है, कोई बिहेवियर हो सकता है। और फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी चीज़ हो सकती है जो एंड हुई और कहीं 2021 में ही उसकी एक नई बिगनिंग भी रही। और देखिए जो भी सरफेस लेवल के लिए रहा, कहीं डीपर लेवल के लिए एग्जॉशन का कार्ड कहता है कि इस एंडिंग और इस बिगनिंग ने आपको बहुत बहुत थकाया, आप बहुत ज़्यादा अगेन एग्जॉस्टेड फील कर रहे थे, जहाँ पे आपको ऐसे लगा कि बस अब आप थक गए हैं, अब आपके अंदर और हिम्मत नहीं है किसी भी तरीके के चेंजेस या फिर किसी भी चीज़ों को और फेस करने के लिए। तो देखिए ओवरऑल अगर हम देखें तो 2021 में मिक्स एनर्जीज रहीं। 2021 की स्टार्टिंग किसी लेवल पे ठीक ठाक रही, बीच में आपने अगेन एक स्टक एनर्जीज महसूस करी या फिर मूवमेंट शिफ्ट से रिलेटेड कुछ इशू इश्यूज कुछ मसले हुए, लेकिन फिर भी देखिए डीपर लेवल के लिए शेयरिंग का कार्ड एक एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट की बात करता है, तो बहुत कोई ख़राब मिड ऑफ 2021 भी आप लोगों के लिए नहीं रहा। और एंड में तो देखिए कहीं एक थकावट तो रही, लेकिन कहीं you know एक एंडिंग एक बिगनिंग भी रही। यहाँ पे देखिए कुछ लोगों के लिए पॉजिटिव एंडिंग और बिगनिंग रह सकती है, कुछ लोगों के लिए नेगेटिव रह सकती है। और कभी-कभी क्या होता है ना लिब्रास, जब कोई चीज़ एंड होती है तो हमें तकलीफ़ होती है, क्योंकि पुरानी चीज़ों से हम अटैच होते हैं और हमें लगता है कि शायद हमारे साथ ठीक नहीं हो रहा है। और देखिए यहाँ पे लिब्रास मैं आपको यही कहूँगी कि हम लोग एक लिमिट तक देख पाते हैं, यूनिवर्स बहुत दूर तक देख पाते हैं, और जो भी हमारी लाइफ में हो रहा होता है कहीं you know long term के हिसाब से हम देखें तो वो कुछ ना कुछ हमारी लाइफ में अच्छा ला रहा होता है। तो अगर you know आपको लगा भी 2021 के एंड में कि भाई ये एंडिंग आप नहीं चाहते थे या फिर आप इतना अच्छा नहीं फील कर रहे हैं, तो थोड़ा सा आप यूनिवर्स पे फेथ रखें और बहुत ही you know positively नए साल को welcome करें और एक पॉजिटिव एनर्जीज़ के साथ अगेन मैं कहूँगी कि आप नए साल की शुरुआत करें। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए 2021 का एक ओवरव्यू। तो लिब्राज इस वीडियो में हम देखेंगे कि 2022 ब्रॉडली स्पीकिंग आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। तो फिर से देखिए, अगर हम ओवरऑल देखें कि 2022 की क्या एनर्जीज रहेंगी, तो यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं सक्सेस एंड हैप्पीनेस। और देखिए इन्हीं चीज़ों पे या तो आपका फोकस है या फिर ये चीज़ें 2022 में आपकी लाइफ में आ रही हैं। और देखिए यहाँ पे बहुत सारे लोग बोलेंगे कि मैम सक्सेस तो हम हमेशा ही चाहते हैं, हैप्पीनेस तो हम हमेशा ही चाहते हैं, लेकिन देखिए कभी-कभी हमें पता होता है कि जो हम कर रहे हैं इस चीज़ से या फिर इस रिलेशनशिप से हमें खुशी नहीं मिलेगी, और फिर भी हम उस चीज़ को करते रहते हैं या फिर भी हम उस रिलेशनशिप में रहते हैं। एट टाइम्स हम अपने से ज़्यादा लोगों की खुशियों के बारे में सोचते हैं और कहीं देखिए एट टाइम्स हम काम करते रहते हैं, हम कहीं रिज़ल्ट के बारे में इतना नहीं सोचते हैं या फिर रिज़ल्ट से उतने अटैच नहीं होते हैं। और कहीं 2022 में ये दोनों कार्ड्स कहते हैं कि आप अपनी हैप्पीनेस, अपनी खुशी के बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। कहीं you know जो भी आप कर रहे हैं आपको मन ही मन ऐसा लग सकता है कि भाई सक्सेस तो आपको चाहिए ही चाहिए है, थोड़ा सा आप सक्सेस के लिए ऑब्सेसिव भी रहते हुए दिख रहे हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे शुक्र का दिख रहा है। और देखिए शुक्र का कार्ड कहीं ब्यूटी की बात करता है, रिलेशनशिप्स की बात करता है, कहीं शुक्र का कार्ड हैप्पीनेस की बात करता है, इंजॉयमेंट की बात करता है, लग्जरी की बात करता है, कंफर्ट की बात करता है। और देखिए हम एस्ट्रोलॉजी में कहते भी हैं कि किसी के भी चार्ट में अगर शुक्र एफ्लिक्टेड है या फिर शुक्र वेल प्लेस नहीं है तो उसके पास जितना भी कंफर्ट हो, जितनी भी लग्जरी हो, कहीं वो उसको भोग नहीं पाएगा।
या फिर से मैं कहूँगी कि कंफर्ट और लग्जरी को कहीं एंजॉय नहीं कर पाएगा। और देखिए आप लोगों के लिए 2022 के लिए कहीं शुक्र का कार्ड एक लग्जरी कंफर्ट को एंजॉय करने की बात करता है, कहीं ब्यूटी को एडमायर करने की बात करता है, कहीं you know एक हैप्पीनेस, एक सेटिस्फेक्शन की भी बात करता है। और देखिए वीनस के साथ यहाँ पे सेजिटेरियस की भी राशि है। सेजिटेरियस जुपिटर की राशि है जो कि सबसे बेनिफिक प्लैनेट होते हैं। और कहीं कालपुरुष की कुंडली में सेजिटेरियस नाइन्थ हाउस को रिप्रेजेंट करता है जो कि लक हाउस होता है, जो कि धर्म स्थान होता है। तो देखिए इसके हिसाब से देखें तो बहुत सारे लोगों के लिए मुझे दिख रहा है ये हो सकता है कि आप स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ में 2022 में अपने आप को ज़्यादा इन्वॉल्व कर रहे हैं। और देखिए जो भी आप कर रहे हैं लक आपको फेवर कर रहा है, किस्मत आपका साथ दे रही है। और देखिए लिब्रास, जब किस्मत हमारा साथ देती है तो अगर मसले भी हों ज़िंदगी में वो भी आसानी से सॉल्व हो जाते हैं और बियॉन्ड अ पॉइंट हम परेशान नहीं होते हैं। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी 2022 में रहता हुआ दिख रहा है। और कहीं देखिए बहुत एक एंथुजियाज़म, बहुत एक एक्साइटमेंट भी जो भी आप कर रहे हैं उसके लिए रहता हुआ दिख रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप थोड़े से इम्पल्सिव हो सकते हैं, आप थोड़ा सा जल्दबाजी you know कुछ चीज़ों के लिए कर सकते हैं। और यहाँ पे लिब्राज मैं आपको यही कहूँगी कि एट टाइम्स इमीडिएट एक्शंस लेने पड़ते हैं, लेकिन जब हम इम्पल्सिव होते हैं, जब हम जल्दबाजी करते हैं तो कहीं हम चीज़ों को ख़राब करते हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। और कहीं देखिए सेजिटेरियस राशि का कार्ड कहता है कि इस साल हो सकता है कि अपने ही व्यू पॉइंट के लिए आप बहुत ज़्यादा फिक्सेटेड हो रहे हैं, यानी कि कोई भी इंसान या फिर आपके लव्ड वंस अगर आपको कोई एडवाइस दे रहे हैं, सलाह दे रहे हैं, तो आप उसको सुनना नहीं चाह रहे हैं या फिर इरिटेट हो रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि आप दूसरे के व्यू पॉइंट को नहीं देख पा रहे हैं, नहीं समझ पा रहे हैं। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी लिब्रास कि आप सुने सबकी, करें मन की। देखिए लोगों को सुनने में कोई हर्ज नहीं होता है। जब हम सुनते हैं उनकी बात तो कहीं उनका व्यू पॉइंट पता लगता है और कभी कोई अच्छी बात उनकी तरफ से भी हमें मिल सकती है। और अगर आपको अच्छी लगे आप रख लें, आपको नहीं अच्छी लगे तो जाने दें। और फिर से मैं कहूँगी कि आप सुने ज़रूर, भले ही आप अपनी करें। एंड यहाँ पे देखिए सिक्स्थ हाउस का कार्ड कहीं ऋण रोग शत्रु की बात करता है, कहीं प्रोफेशनल लाइफ करियर की बात करता है।
तो बहुत सारे लोगों के लिए मुझे दिख रहा है या तो अपने you know work front को, अपनी प्रोफेशनल लाइफ को आप बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, या फिर सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं, सिचुएशन ऐसी है जहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा टाइम एंड एनर्जी आपके वर्क फ्रंट पे लग रहा है। और देखिए कहीं सिक्स्थ हाउस अगेन हेल्थ की भी बात करता है, तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपनी हेल्थ को प्रायोरिटाइज़ कर रहे हैं, यानी कि अपनी हेल्थ का बहुत बहुत आप ख्याल रख रहे हैं, आप हेल्दी खाना खा रहे हैं, आप फिज़िकल एक्सरसाइज कर रहे हैं, योगा मेडिटेशन कर रहे हैं, या फिर कुछ लोगों के लिए यहाँ पे एडवाइस है कि आप 2022 में अपनी हेल्थ का बहुत ख्याल रखें। देखिए कहीं वीनस का कार्ड भी प्लेजर की बात करता है, कहीं इंजॉयमेंट की बात करता है, और अगर हम टू मच इंजॉयमेंट और प्लेजर में चले जाते हैं तो कहीं हमारी हेल्थ अफेक्ट करती है। तो फिर से मैं कहूँगी कि इस चीज़ का आप बहुत ख्याल रखें। एंड देखिए सिक्स्थ हाउस कहीं एनिमीज़ की भी बात करता है, और क्योंकि सिक्स्थ हाउस के साथ में यहाँ पे Venus and Sagittarius you know के कार्ड्स हैं और ये दोनों ही बेनिफिक प्लैनेट और राशि माने जाते हैं, तो पीछे किसी से भी आपकी किसी भी लेवल पे एक you know दुश्मनी हम कह सकते हैं, या फिर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रहा, या फिर you know कोई लड़ाई हुई, कुछ मसले हुए, कुछ इश्यूज़ हुए, तो कहीं वो मसले भी आपके सॉल्व होते हुए दिख रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि दुश्मनी भी कहीं ठीक होती हुई दिख रही है, या दुश्मनी प्यार में बदलती हुई दिख रही है, या फिर से देखिए जिनके साथ भी इश्यूज़ मसले हुए कहीं वो रिजॉल्व होते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए यहाँ पे प्लूटो का कार्ड कहीं एंडिंग एंड बिगनिंग्स की बात करता है, तो किसी लाइफ के एरिया से रिलेटेड एक एंडिंग एक बिगनिंग भी 2022 आप लोगों के लिए लेकर आ रहा है। और यहाँ पे देखिए Libra राशि एंड फर्स्ट हाउस के कार्ड्स कहीं सेल्फ की बात करते हैं, कहीं you know अपने ऊपर फोकस करने की बात करते हैं। और पीछे हो सकता है कि लिब्राज आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा इग्नोर किया या फिर अपने आप को बैक सीट पे रखा, आपने अपने ऊपर इतनी अटेंशन नहीं दी, कहीं आपने लोगों के ऊपर ज़्यादा फोकस किया या फिर लोगों को खुश करने पे अगेन आपने ज़्यादा फोकस किया। तो इस वीक देखिए Libra राशि कहीं रिलेशनशिप की बात करती है, तो आप अपने साथ ही रिलेशनशिप बेटर करना चाह रहे हैं, अपने साथ रिलेशनशिप you know और ज़्यादा अपना एनहेंस करना चाह रहे हैं, अपने लिए कहीं एक सुकून, पीस ऑफ माइंड लाना चाह रहे हैं, क्योंकि Libra राशि कहीं पीस, सुकून की भी बात करती है। और कहीं देखिए Libra राशि बैलेंस की बात करती है, कहीं Libra राशि एक जस्टिस वाली एनर्जीज़ की बात करती है। तो पीछे हो सकता है लिब्रास कि आपको ऐसा लगता हो कि भाई आपके साथ किसी लेवल पे इनजस्टिस हुआ, तो कहीं 2022 में आपको ऐसा लग रहा है कि भाई अब आप अपने साथ इनजस्टिस नहीं होने देंगे, अब कहीं आप अपने आप को प्रायोरिटाइज़ करेंगे, अब कहीं आप अपनी विशेज़, अपनी डिज़ायर्स, अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को भी एक्नॉलेज करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और देखिए अगर हम खाली Libra साइन को देखें तो Libra साइन रिलेशनशिप्स की बात करती है, तो हो सकता है कि इस साल अगेन सेल्फ के साथ या फिर जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके लव्ड वंस हैं, उनके साथ रिलेशनशिप पे बहुत फोकस है, या फिर किसी खास रिलेशनशिप के ऊपर आप बहुत ज़्यादा you know attention दे रहे हैं या उसके बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। इन नटशेल के लिए देखिए अगर हम इन तीनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड एक एंडिंग बिगनिंग रह सकती है, यानी कि सेल्फ की कोई आदत, सेल्फ का कोई बिहेवियर से रिलेटेड भी एक एंडिंग एक बिगनिंग रह सकती है, किसी रिलेशनशिप से रिलेटेड एक एंडिंग एक बिगनिंग रह सकती है, या फिर देखिए नटशेल में कैसे एक सुकून, कैसे एक पीस ऑफ माइंड आप अपने लिए लेकर आएँ, उसके ऊपर बहुत फोकस कर रहे हैं, और कैसे you know एक जस्टिस आपकी लाइफ में रहे आपके लव्ड वंस के साथ और सेल्फ के साथ। और देखिए यहाँ पे एंजल कार्ड से इमर्जन इमर्जिंग का कार्ड है और ये कार्ड भी कहीं फर्स्ट हाउस की एनर्जीज़ के साथ ज़्यादा कंफर्म करता है। ये कार्ड कहता है कि पीछे किसी चीज़ को लेकर आप सफोकेटेड महसूस कर रहे थे या फिर आप अगेन अपनी फीलिंग्स, अपनी डिज़ायर्स को किसी लेवल पे सप्रेस कर रहे थे, तो कहीं 2022 में आप उन्हीं सफोकेटिंग एनर्जीज़ में से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। जो भी चीज़ आपको सप्रेस कर रही थी, कहीं उस चीज़ से भी अगेन मैं कहूँगी कि आप बाहर इमर्ज करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए शायद इसीलिए यहाँ पे हीलिंग का कार्ड कहता है कि एक हीलिंग भी आपकी 2022 में हो रही है, जहाँ पे अगेन you know आप बेटर फील करते हुए दिख रहे हैं। जो भी पास्ट के हर्ट्स थे, जो भी पास्ट की चीज़ें आपको तकलीफ़ दे रही थी, आपको परेशान कर रही थी, किसी लेवल पे 2022 में वो ठीक होते हुए दिख रही हैं। और देखिए यहाँ पे सरेंडर एंड रिलीज़ का कार्ड या तो आपको गाइडेंस दे रहा है कि जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, और देखिए ये सब के लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए कोई आदत हो सकती है, कोई बिहेवियर हो सकता है, कोई जगह हो सकती है, और फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको आप ज़रूर रिलीज़ करें, नई चीज़ों को आप welcome करें और जिस भी गॉड को आप मानते हैं उन पे कंप्लीट सरेंडर करके आप आगे बढ़ें। और देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि ऐसी एनर्जीज़ में हैं।
एंड देखिए यहाँ पे गॉडेस गाइडेंस से गोल्डन अपॉर्चुनिटी का भी कार्ड है और ये कार्ड कहता है important doors are opening for you right now, walk through them. तो देखिए अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ भी कहीं 2022 में आती हुई दिख रही हैं और ये कार्ड आपको कहता है कि प्लीज़ आप उन अपॉर्चुनिटीज़ को ज़रूर अवेल करें। और देखिए यहाँ पे गॉडेस गिनेवेर यानी कि ट्रू लव का कार्ड कहता है the romantic strings in your heart have propelled the universe to deliver great love to you. तो देखिए लव, रिलेशनशिप्स ये बहुत ज़्यादा 2022 में रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे भी हमारे पास Libra साइन का कार्ड है एंड वीनस का भी कार्ड है। I don't know कहाँ चले गए cards. Venus and Libra sign के भी कार्ड्स हैं। तो देखिए ये तीनों ही कार्ड्स कहीं रिलेशनशिप, लव, प्यार मोहब्बत की बात करते हैं। और देखिए प्यार मोहब्बत सिर्फ एक इंसान से ही नहीं होता है या फिर रोमांटिक लव ही नहीं होता है, किसी भी जगह से, किसी भी इंसान से, किसी भी रिलेशनशिप में you know एक प्यार मोहब्बत रह सकता है। तो कहीं फिर से मैं कहूँगी कि ट्रू लव या तो 2022 में आपकी लाइफ में आ रहा है या फिर you know true love आप अपनी लाइफ में लाना चाह रहे हैं। और अगेन देखिए ये ट्रू लव किसी भी इंसान के साथ हो सकता है, किसी भी रिलेशनशिप में हो सकता है और कुछ लोगों के लिए नॉन लिविंग you know चीज़ से भी हो सकता है, जो कि अगेन 2022 आप लोगों के लिए लेकर आ रहा है। एंड देखिए यहाँ पे मोनोलॉजी कार्ड से वैक्सिंग मून का कार्ड कहीं you know the energy is gaining momentum की बात करता है, इंक्रीज़ की बात करता है, चीज़ों के बढ़ने की बात करता है। और देखिए ये कार्ड कहता है कि जिस भी स्टेट ऑफ माइंड में आप हैं या फिर जिस भी लाइफ के एरिया में आप फोकस कर रहे हैं, वही चीज़ कहीं इंक्रीज़ भी होगी। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी लिब्रास की थोड़ा सा ख्याल रखें कि आप पॉजिटिव चीज़ों में अपने आप को इन्वॉल्व कर रहे हैं या फिर उन चीज़ों में आप फोकस कर रहे हैं जो आपको हैप्पीनेस दें, जो आपको खुशी दें। क्योंकि देखिए अगेन ये कार्ड कहता है कि कहीं एक बढ़ोतरी आपकी लाइफ में हो रही है अगर आप you know negative frame of mind में रहेंगे या फिर उन चीज़ों पे फोकस करेंगे जो कहीं आपके लिए वो हैप्पीनेस नहीं ला रही हैं, तो देखिए फिर वही चीज़ें इंक्रीज़ होंगी। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ख्याल रखें। एंड यहाँ पे a time to give rather than take का कार्ड है। एंड फिर यहाँ पे बैलेंस स्पिरिचुअलिटी एंड प्रैक्टिकलिटी का भी कार्ड है। और देखिए इन दोनों कार्ड्स को अगर मैं कंबाइन करूँ तो जो भी आप कर रहे हैं एक बैलेंस ज़रूर रखें। और देखिए मैंने हमेशा कहा है लिब्रास कि जब भी, भी हम कोई भी चीज़ टू मच करते हैं, भले ही वो जितनी भी अच्छी हो, तभी हमारी लाइफ में इश्यूज़ होते हैं, तभी हमारी लाइफ में मसले भी होते हैं। जैसे देखिए, खाने में नमक बहुत बहुत अहम है और जब यही नमक खाने में ज़्यादा हो जाता है तो वो उस खाने को ख़राब कर देता है। या मैं कह सकती हूँ कि जितना ज़्यादा नमक होता है उतना ही you know वो खाना भी ख़राब होता है। तो फिर से मैं कहूँगी कि एक बैलेंस्ड एनर्जीज़ में आप ज़रूर रहें। और देखिए, बहुत सारे लिब्रास के लिए हो सकता है कि यही बैलेंस आप लाना भी चाह रहे हैं, क्योंकि आप लोगों के लिए Libra राशि का भी कार्ड है और यही गाइडेंस कार्ड्स भी आपको दे रहे हैं। एंड देखिए, यहाँ पे आर्केटाइप से मेडेलियन का कार्ड है और ये कार्ड कहीं मेडल की बात करता है, ये कार्ड कहीं you know antique चीज़ों की बात करता है, ये कार्ड कहीं एंसेस्टर्स से किसी चीज़ के मिलने की भी बात करता है, कहीं you know बड़ों से किसी चीज़ के मिलने की बात करता है। तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भाई जो भी आप काम कर रहे हैं उसी से ही रिलेटेड आपको एक अप्रिसिएशन मिल रही है, रिकग्निशन मिल रही है, या फिर किसी भी लेवल पे मेडल मिल रहा है, रिवॉर्ड मिल रहा है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि एंटीक चीज़ों में आपका इंटरेस्ट डेवलप हो रहा है, कहीं आप पुरानी चीज़ें, और फिर से मैं कहूँगी कि एंटीक चीज़ों को इकट्ठा कर रहे हैं, या फिर जो होते हैं ना कि बहुत पुरानी चीज़ें होती हैं, पुरानी जगहें होती हैं, उनको आप विज़िट कर रहे हैं, जैसे फोर्ट्स हो गए जयपुर में, या फिर you know और बहुत सारी जगहें होती हैं, उनमें आपका इंटरेस्ट हो रहा है, वो आप विज़िट कर रहे हैं, वो आप इकट्ठा कर रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी आपके ग्रैंड पेरेंट्स हैं या जो भी बड़े लोग हैं उनसे आपको कोई चीज़ मिलती हुई दिख रही है। यहाँ पे देखिए अगेन सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए कोई ज्वेलरी हो सकती है, कुछ लोगों के लिए प्रॉपर्टी हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई कपड़ा हो सकता है, या कोई भी चीज़ आपके you know बड़े आपको दे रहे हैं। और देखिए यहाँ पे टीयर का कार्ड कहता है कहीं चीज़ों को लेके आप ज़्यादा इमोशनल इस साल रह सकते हैं, आप ज़्यादा सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि इमोशंस और फीलिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं लिब्रास, क्योंकि यही चीज़ हमें इंसान भी बनाती हैं। लेकिन जब हम ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, ज़्यादा सेंटिमेंटल हो जाते हैं, तो कहीं ना हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। तो यहाँ पे देखिए वैसे भी Libra राशि का कार्ड है और मूनोलॉजी का कार्ड भी कहता है कि एक बैलेंस आप ज़रूर मेंटेन करें। तो मैं आपको यही कहूँगी कि एक हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर आप 2022 में रखें, और जितना आप बैलेंस रखेंगे उतना ही आप 2022 की एनर्जीज़ को भी बेटर कर पाएंगे। एंड देखिए यहाँ पे बॉक्स का कार्ड कहता है कि आप कुछ चीज़ों को लेके अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए हम सब लोग ही सोसाइटी या फिर जो भी हमारे लव्ड वंस होते हैं उनको खुश करने के लिए या फिर उनकी तरफ से कुछ मसले ना हों, अपनी डिज़ायर्स को, अपनी विशेस को कहीं you know acknowledge नहीं करते हैं या फिर उनको ही किसी लेवल पे सप्रेस करते हैं। हालांकि देखिए आप लोगों के लिए यहाँ पे फर्स्ट हाउस का भी कार्ड है और कहीं फर्स्ट हाउस का कार्ड कहता है कि आप अपनी विशेस, अपनी डिज़ायर्स को एक्नॉलेज करना चाह रहे हैं। तो देखिए जितना भी आप अपने ऊपर फोकस कर रहे हैं, यहाँ पे बॉक्स का कार्ड कहता है कि फिर भी आप लोगों के बारे में, रिलीजन के बारे में, सोसाइटी के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। कहीं you know आप खुल के चीज़ों को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, आप कहीं you know खुल के अपनी ज़िंदगी जीना चाहते हैं, लेकिन फिर भी आप किसी लेवल पे अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे लिब्राज मैं आपको यही कहूँगी कि सोसाइटी और लोगों के बारे में हमें सोचना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि हम बिल्कुल ही you know society को इग्नोर कर दें, अपने लव्ड वंस को बिल्कुल ही हम you know ध्यान ना दें, लेकिन फिर से यहाँ पे देखिए एक बैलेंस आप ज़रूर मेंटेन करें। इन द प्रोसेस आप अपनी विशेस को, अपनी डिज़ायर्स को कहीं सप्रेस ना करें। और फिर से देखिए ओवरऑल की ही जो रीडिंग है वो बैलेंस की बात करती है और आप बहुत ज़्यादा अपने आप को रिस्ट्रिक्ट ना करें, लिमिट ना करें। हालांकि देखिए यहाँ पे इमर्जिंग का कार्ड कहता है कि आप किसी चीज़ में से बाहर निकलना चाह रहे हैं या निकल रहे हैं, तो देखिए ज़रूर इस चीज़ को आप चेक करके करेक्ट करें। जो भी चीज़ आपको सफोकेट कर रही है उससे आप अपने आप को बाहर निकालें। और बहुत सारे लिब्रास के लिए हो सकता है कि you know आप ऐसी एनर्जीज़ में भी हैं, लेकिन यहाँ पे बॉक्स का कार्ड कहता है कि फिर भी आप खुल के अपनी विशेज़, अपनी डिज़ायर्स को नहीं एक्सपीरियंस कर पा रहे हैं, उन पे नहीं फोकस कर पा रहे हैं। तो देखिए इस चीज़ का मैं फिर से बोलूँगी कि आप बहुत ख्याल रखें। एंड जो मंथ्स आप लोगों के लिए 2022 में सिग्निफिकेंट रह सकते हैं वो हैं जनवरी, जुलाई एंड अक्टूबर। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी जनवरी, जुलाई एंड अक्टूबर ये 2022 में सिग्निफिकेंट मंथ्स आप लोगों के लिए रह सकते हैं। तो ये था लिब्राज एक ओवरव्यू 2022 का। एंड लिब्राज इस रीडिंग में हम देखेंगे कि 2022 के first four months that is January, February, March, April आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहे हैं। तो फिर से देखिए इन फोर मंथ्स को देखें तो यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं a change in the wind and difficulty in the beginning.
और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ चेंजेस, कुछ बदलाव किसी भी लाइफ के एरिया में या तो आ रहे हैं या फिर आप लाना चाह रहे हैं। और देखिए लिब्रास, क्या होता है ना कि जब भी भी किसी भी तरीके के चेंजेस हमारी लाइफ में आते हैं, भले ही वो चेंजेस पॉजिटिव हों, तो जहाँ एक तरफ एक एक्साइटमेंट होती है, वहीं दूसरी तरफ एक फियर, एक डिस्कम्फर्ट भी किसी लेवल में रहता है। क्योंकि देखिए पुरानी चीज़ें भले ही हमें सर्व ना कर रही हों, भले ही पुरानी चीज़ों की वजह से इश्यूज़ हों, मसले हों, लेकिन हमारा इतना कंफर्ट जोन हो जाता है, हमें इतनी आदत पड़ जाती है कि चाह के भी हम उनको let go नहीं कर पाते हैं। और नई चीज़ें भले ही जितनी भी अच्छी हों, लेकिन हम पूरी तरीके से उनके बारे में नहीं जानते हैं और शायद इसीलिए एक फियर, एक इनसिक्योरिटी या फिर किसी लेवल पे एक अनसर्टेनिटी रहती है। और देखिए कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी इन फोर मंथ्स के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए आपने देखा भी होगा, जब भी, भी किसी की शादी होती है तो एक तरीके से वो उनकी लाइफ की नई बिगनिंग होती है। तो जहाँ कपल्स एक्साइटेड होते हैं वहीं कहीं you know एक फियर भी रहता है। और नई नई शादी में देखिए एडजस्टमेंट्स भी दोनों को ही करने पड़ते हैं। और देखिए कहीं इन फोर मंथ्स में भी कुछ चेंजेस, अगेन कुछ बदलाव आ रहे हैं और इन्हीं चेंजेस से लेकर कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ एडजस्टमेंट्स, कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेस भी हो सकता है कि आपको करने पड़ें। और देखिए शायद इसीलिए यहाँ पे फोर ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आप 2022 की स्टार्टिंग में कहीं बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर एक्साइटेड नहीं हो रहे हैं, कहीं बहुत ज़्यादा एंथुजियास्टिक नहीं दिख रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं, जहाँ पे कोई भी चीज़ आपको वो हैप्पीनेस, वो जॉय, वो सेटिस्फेक्शन नहीं दे पा रही है। और देखिए इस कार्ड को अगर हम लिटरली देखें तो ये कार्ड कहता है कि कोई मसला नहीं है, कोई इशू नहीं है, इनफैक्ट सब कुछ आसपास ठीक-ठाक है। बट फिर से मैं कहूँगी कि आप किसी भी चीज़ को लेके उतने खुश, उतने हैप्पी नहीं दिख रहे हैं। देखिए इस कार्ड को भी अगर आप देख पा रहे हैं तो इस फिगर के सामने तीन कप्स पड़े हुए हैं और आसमान से एक कप इसको ऑफ़र भी हो रहा है, लेकिन फिर भी you know ये फिगर उतनी खुश नहीं दिख रही हैं। हाथ मोड़कर सिर नीचे करके किसी भी चीज़ में इंटरेस्टेड नहीं दिख रही हैं। और देखिए कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी दिख रहा है। और यहाँ पे लिब्राज मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप इस एनर्जी में ज़्यादा टाइम तक रहेंगे तो देखिए बहुत डीप आप इस एनर्जी में जा सकते हैं। और फिर क्या होता है ना, जिस एनर्जी में हम वाइब्रेट कर रहे होते हैं वही एनर्जी हम यूनिवर्स से भी अट्रैक्ट करते हैं और फिर ये साइकिल बन जाता है जिसको जब तक हम तोड़ते नहीं हैं तब तक you know ऐसे ही चलता रहता है। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है लिब्रास कि आप अपने आप को इन एनर्जीज़ में से बाहर निकालें। देखिए ज़रूर आप कुछ ऐसा करें, जो आपको एक्साइटमेंट दे, जो कहीं you know एक एंथुजियाज़म आपकी लाइफ में लेकर आए। और देखिए कहते भी हैं fake it until you make it. तो जब you know हम अगेन ऐसी एनर्जीज़ में हों तो उस टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हम कुछ ऐसा ज़रूर करें, फोर्सफुली कुछ ऐसा ज़रूर करें जिससे कि अगेन एक एंथुजियाज़म, एक एक्साइटमेंट हमारी लाइफ में आए, ये साइकिल ब्रेक हो। तो फिर से मैं कहूँगी कि आप ऐसा ज़रूर करें या फिर इस चीज़ का ख्याल रखें। और देखिए फोर ऑफ कप्स के नीचे गाइडेंस का कार्ड कहता है कि इसी वजह से या फिर इन जनरल भी या तो आप किसी से गाइडेंस एडवाइस ले रहे हैं या फिर किसी को आप गाइडेंस एडवाइस दे रहे हैं। और देखिए ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि हो सकता है आप गाइडेंस एडवाइस ले रहे हैं, आप इसी मसले के बारे में हो सकता है अपने लव्ड वन से, अपने क्लोज वन से बात भी करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कहीं mid of these four months के लिए पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक फ्रस्ट्रेटिंग सी एनर्जीज रह सकती हैं, किसी लेवल पे एक इरिटेशन रह सकती है। हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा लॉजिकली चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं, आप बहुत माइंड से चल रहे हैं, या फिर किसी चीज़ को लेकर एक कन्फ्यूजन है, आप क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं। और देखिए जो भी हो, कहीं आप बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, कहीं एक इमेच्योर एनर्जीज़ या चाइल्डिश बिहेवियर रहता हुआ दिख रहा है। आपका कम्युनिकेशन काफ़ी ब्लंट, काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड भी रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए लिब्राज, अगर ऐसा आप पाएँ तो थोड़ा सा ख्याल रखें कि आपके कम्युनिकेशन की वजह से कोई हर्ट ना हो, क्योंकि देखिए स्ट्रेट फॉरवर्ड होके बात करना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन इन द प्रोसेस जब हम सरकास्टिक हो जाते हैं या फिर बहुत ज़्यादा ब्लंट होते हैं तो कहीं सामने वाला हर्ट हो जाता है और बाद में फिर हमें भी अच्छा नहीं लगता है। तो देखिए इस चीज़ की चेकिंग आप ज़रूर करें। और फिर से देखिए यहाँ पे इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन के लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन पेज ऑफ सोर्ड्स के नीचे ट्रैवलिंग का कार्ड कहता है कि कुछ चेंजेस you know आ रहे हैं। और देखिए हमने ओवरऑल की एनर्जीज में भी a change in the wind के कार्ड में देखा था कि कुछ चेंजेस, कुछ बदलाव आ रहे हैं। तो देखिए फिर से इन्हीं चेंजेस की वजह से या फिर कोई भी रीज़न हो सकता है, एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन, एक लो एनर्जीज कहीं mid of these four months तक रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए ये चेंजेस अगेन सबके लिए डिफ़र कर सकते हैं। कुछ के लिए चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है, कुछ के लिए चेंज ऑफ रेजिडेंस हो सकता है, कुछ के लिए चेंज ऑफ जॉब हो सकता है, कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं। और देखिए जो भी हो, कहीं end of these four months में चीज़ें कहीं ठीक होती हुई दिख रही हैं। कहीं देखिए अगेन मैं कहूँगी एक मैच्योरिटी आती हुई दिख रही है। यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं एक प्रैक्टिकल, एक रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी दिख रहा है।
और देखिए कहीं किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड स्टेबिलिटी की भी बात करता है, सिक्योरिटी की भी बात करता है, कहीं you know finances, पैसे या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों पे फोकस भी करने की बात करता है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि मटेरियलिस्टिक टैंजिबल या फिर पैसे मनी से रिलेटेड कोई फ़ायदा भी आपको होता हुआ दिख रहा है। और देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए यहाँ पे लेजीनेस का कार्ड कहता है कि कुछ लोग हो सकता है कि मन ही मन थोड़ा सा किसी चीज़ को लेकर लेज़ी हो रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी कि एक कंफर्ट, एक you know आराम भी किसी लेवल पे आता हुआ दिख रहा है। जो हमने देखा था कि एक डिस्कम्फर्ट रह रहा है, तो वहीं देखिए कहीं एंड ऑफ these four months में आप थोड़ा सा चीज़ों को लेकर रिलैक्स करते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा एक पीस ऑफ माइंड, थोड़ा सा एक सुकून या तो आ रहा है या आप लाना चाह रहे हैं। तो देखिए नटशेल में mid of these four months तक बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं दिख रही हैं सरफेस लेवल के लिए, और end of these four months में कहीं चीज़ें बेटर होती हुई दिख रही हैं। और देखिए ये सारे ही माइनर आर्काना कार्ड्स हैं, तो मैं आपको यही कहूँगी कि एक कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ, एक कॉन्शियस एफर्ट के साथ आप इन एनर्जीज़ को भी बदल सकते हैं जो mid of these four months के लिए हैं, जहाँ पे फिर से देखिए आप इतना हाई एनर्जीज़ में नहीं हैं या फिर इतना एक्साइटेड नहीं महसूस कर रहे हैं। तो थोड़ा सा अगर आप एफर्ट करेंगे एक्साइटमेंट लाने की, एंथुजियाज़म लाने की, या फिर अपने आप को उन चीज़ों में इन्वॉल्व करेंगे जो आपको खुशी देती हैं, भले ही you know आप उतना ना उन चीज़ों को करना चाह रहे हों, तो देखिए आप अपनी एनर्जीज़ को बदलेंगे और जब आपकी एनर्जीज़ बदलेंगी तो बाकी सारी चीज़ें भी बदल जाएंगी। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल 2022 का एक ओवरव्यू। तो लिब्राज इस रीडिंग में हम देखेंगे कि नेक्स्ट फोर मंथ्स यानी कि मई, जून, जुलाई, अगस्त आप लोगों के लिए कैसे रहेंगे। तो देखिए इन फोर मंथ्स को अगर हम देखें तो यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं ace of cups and four of wands, और दोनों ही कार्ड्स कहीं हैप्पी एनर्जीज़ की बात करते हैं, सेटिस्फेक्शन जॉय की बात करते हैं, कहीं एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट की बात करते हैं, पॉजिटिव चेंजेस की बात करते हैं, किसी भी लाइफ के एरिया में एक नई बिगनिंग भी होने की बात करते हैं। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी इन फोर मंथ्स में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए स्पेसिफिकली देखें तो एस ऑफ कप्स का कार्ड एक नई बिगनिंग की बात करता है। और देखिए जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे नई बिगनिंग सबके लिए डिफर कर सकती है। कुछ लोगों के लिए नई गाड़ी हो सकती है, कुछ लोगों के लिए नया घर हो सकता है, कुछ लोगों के लिए नई जॉब हो सकती है। और फिर से मैं कहूँगी कि किसी भी लाइफ के एरिया में एक नई बिगनिंग हो रही है। अगेन कुछ लोगों के लिए पर्सनल लाइफ हो सकती है, कुछ लोगों के लिए प्रोफेशनल लाइफ हो सकती है।
और जो भी नई बिगनिंग हो रही है वो कहीं एक हैप्पीनेस, एक जॉय आपकी लाइफ में लेकर आ रही है। और देखिए एस ऑफ कप्स के नीचे यहाँ पे ड्रीम का कार्ड है, तो इस नई बिगनिंग का कनेक्शन डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली आपकी किसी विश, आपकी किसी डिज़ायर से रह सकता है। जहाँ पे देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई आपकी विश, कोई आपकी डिज़ायर छोटी या बड़ी इन फोर मंथ्स में पूरी हो रही है, या फिर आप अपनी ड्रीम्स पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, कैसे आप अपनी ड्रीम्स को रियलिटी में कन्वर्ट करें, या फिर इन फोर मंथ्स में आपको लग रहा है कि कोई आपकी ड्रीम है, कोई आपकी विश है, वो पूरी हो सकती है। और देखिए यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी कहीं अगेन सेलिब्रेशन की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है, रीयूनियन की बात करता है, ज़्यादा लोगों से इंटरैक्ट करने की, मिलने की बात करता है। और कहीं देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी लेवल पे कुछ चेंजेस भी you know in four months में अगेन मैं कहूँगी हो रहे हैं, क्योंकि फोर ऑफ वॉन्ड्स का card change of place, change of location, change of residence, change of office या फिर अपने घर को रेनोवेट भी करने की बात, बात करता है। कहीं देखिए ये दोनों ही कार्ड्स वेकेशन पे जाने की बात करते हैं। फिर से मैं कहूँगी कि किसी भी तरीके की सेलिब्रेशन हो सकती है, प्रोफेशनल या फिर पर्सनल फ्रंट में। जो लोग शादी के बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं या फिर शादी करना चाह रहे हैं उनके लिए भी ये फोर मंथ्स काफ़ी पॉजिटिव रह सकते हैं। जो लोग कंसीव करना चाह रहे हैं उनके लिए भी ये फोर मंथ्स काफ़ी पॉजिटिव रह सकते हैं। देखिए यहाँ पे सिक्स में से थ्री कार्ड्स कहीं सेलिब्रेशन की बात करते हैं और ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये सेलिब्रेशन, ये गेट टुगेदर, ये रीयूनियन डिफर कर सकता है। और देखिए खाने पीने, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मैरी मेकिंग पे इन फोर मंथ्स में ज़्यादा फोकस रह सकता है। और देखिए फिर से यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स के नीचे भी सेलिब्रेशन का कार्ड कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करता है। एंड देखिए कहीं इन फोर मंथ्स के एंड के लिए यहाँ पे स्टार, रिवर्स एंड स्किज़ोफ्रेनिया के कार्ड्स कहते हैं कि किसी चीज़ को लेकर आप अपने आप को अटका हुआ पा सकते हैं, एक स्टक एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। यहाँ पे भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भाई आपने कोई डिसीजन लेना है, आपने कोई चॉइस लेनी है और कहीं आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, कहीं आप वो चॉइस नहीं ले पा रहे हैं, कहीं आप किसी चीज़ को लेकर टू माइंड्स में हैं और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी मन ही मन बहुत ज़्यादा आप स्टक महसूस कर रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए स्टार रिवर्स का कार्ड कहता है कि शायद आप कुछ चीज़ों को लेके एक कन्फ्यूजन महसूस कर रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि एक क्लैरिटी नहीं you know आपको मिल रही है। कहीं किसी चीज़ को लेकर डायरेक्शनलेस आप रह सकते हैं और एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड भी रहता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे भी देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन स्टार रिवर्स का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को, किसी रिलेशनशिप को, किसी you know professional life के एरिया में आपने बहुत ज़्यादा दिया और कहीं you know in four months के एंड में आपको लग रहा है कि आपको उतनी वापसी नहीं मिल रही या फिर you know कोई चीज़ वेस्ट हो गई है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको यही कहूँगी लिब्रास की जितना ज़्यादा आप एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखेंगे उतना ही आप you know in four months की एंड की एनर्जीज़ को भी बेटर करेंगे, क्योंकि देखिए ओवरऑल बहुत अच्छी एनर्जीज़ हैं, लेकिन कहीं एंड में जाके एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड की वजह से या फिर किसी चीज़ को लेकर एक उम्मीद हो सकता है आप खो रहे हैं, उसकी वजह से कहीं आप परेशान हो सकते हैं, कहीं आप अगेन मैं कहूँगी कि इतना ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं। तो मैंने हमेशा आपको कहा है कि बियॉन्ड अ पॉइंट हमारे हाथ में होता है कि हम चीज़ों को कैसे डील करें। एक्सटर्नली कभी-कभी अगर चीज़ें बहुत ग्रेट नहीं भी चल रही हों और हम अपना you know internal self ठीक रखते हैं या फिर अपना स्टेट ऑफ माइंड नहीं ख़राब होने देते हैं, तो फिर बियॉन्ड अ पॉइंट कोई चीज़ हमें परेशान नहीं कर पाती है। और फिर से मैं कहूँगी कि देखिए ज़्यादातर कार्ड्स काफ़ी पॉजिटिव दिख रहे हैं, तो हल्का सा जो एक you know issue या मसला रह रहा है, और वो भी मैं फिर से कहूँगी कि एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड की वजह से मुझे ज़्यादा दिख रहा है, इसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। एंड देखिए यहाँ पे कॉल्ड्रन का कार्ड इन जनरल की एनर्जीज़ के लिए भी कहीं ड्रीम्स की बात करता है, और यहाँ पे भी देखिए ड्रीम का कार्ड है। तो फिर से देखिए आपके ड्रीम्स, आपके विशेस से रिलेटेड इन फोर मंथ्स में या तो you know कोई चीज़ पूरी हो रही है, या फिर से मैं कहूँगी कि आप अपने ड्रीम्स, आप अपने विशेस पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि भाई आप क्या चाहते हैं, आप क्या अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। और देखिए कॉल्ड्रन का कार्ड कहता है कि अगेन जो भी आपकी ड्रीम है, जो भी आपकी विश है, उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लेने का ये ही राइट टाइम है। और देखिए जब यूनिवर्स आपको फेवर कर रहा हो, या मैं कह सकती हूँ कि सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन फेवरेबल हो, तो ज़रूर हमें एक्शन इनिशिएटिव लेना चाहिए और अपने ड्रीम्स को हमें रियलिटी में कन्वर्ट करना चाहिए। और देखिए दूसरी बात कॉल्ड्रन का कार्ड कहता है कि एक विजडम या तो आपको आ रही है या आप लाना चाह रहे हैं इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड, या फिर कार्ड्स आपको एडवाइस कर रहे हैं कि जो भी आप करें बहुत सोच समझ के करें, बहुत वाइजली करें। देखिए नॉलेज हम सब लोगों को ही होती है, लेकिन जब हम उस नॉलेज को अप्लाई करते हैं तो वो विजडम कहलाती है। तो जो भी you know knowledge है आपकी, अगेन मैं कहूँगी आप उसको अप्लाई करें, या फिर अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है तो आप you know किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से या जिन पे आप बहुत ट्रस्ट करते हैं उनसे ज़रूर डिस्कस करें, उनसे ज़रूर बात करें। और देखिए यहाँ पे अ लेग अप का कार्ड भी यही चीज़ आपको you know advice भी कर रहा है कि किसी भी लेवल पे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपको किसी की भी हेल्प, किसी की भी सपोर्ट की ज़रूरत हो तो वो आप ज़रूर लें, आप बिल्कुल भी हेजिटेट ना करें। देखिए कितनी बारी होता है ना कि हम ईगो की वजह से वो हेल्प, वो सपोर्ट नहीं मांगते हैं। कभी-कभी हमें लगता है कि भाई हमें मिलेगी ही नहीं। कभी-कभी अगेन हम रिलक्टेंट होते हैं कि सामने से कहीं ना ना हो जाए। तो ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि हम सब लोग एक दूसरे के ऊपर किसी ना किसी लेवल पे you know dependent हैं और हेल्दी डिपेंडेंसी कहीं अच्छी भी होती है। जहाँ पे देखिए फिर से मैं कहूँगी कि किसी हेल्प, किसी सपोर्ट की अगर आपको ज़रूरत पड़े तो वो आप ज़रूर लें, हेजिटेट ना करें। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए मई, जून, जुलाई, अगस्त 2022 की रीडिंग। एंड लिब्राज इस रीडिंग में हम देखेंगे कि 2022 के लास्ट के फोर मंथ्स यानी कि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहे हैं। तो देखिए इन फोर मंथ्स को देखें तो यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एग्जिस्टेंस, और ये बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है और बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करता है। और अगर आप भी इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो एक खुला सा आसमान है, आसमान में बहुत सारे तारे चमक रहे हैं और कहीं एक तारा टूट भी रहा है। और देखिए बचपन में जब भी, भी हम टूटते हुए तारे को देखते थे तो झट से हम विश मांग लेते थे, क्योंकि कहते हैं कि टूटते हुए तारे से जो भी मांगो वो पूरा हो जाता है। और कुछ ऐसी ही एनर्जीज इस कार्ड की भी हैं जहाँ पे यूनिवर्स फेवर करता है, जहाँ पे किस्मत हमारा साथ देती है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी इन फोर मंथ्स में या फिर इन फोर मंथ्स की स्टार्टिंग में रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन देखिए लिब्राज, जितना भी यूनिवर्स आपको सपोर्ट कर रहा है, किस्मत आपका साथ दे रही है, लेकिन आपकी एनर्जीज कहीं बहुत ग्रेट रहती हुई नहीं दिख रही हैं। यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं आप कुछ चीज़ों से एस्केप कर रहे हैं, कुछ चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी कि कहीं कुछ चीज़ों से बचते बचाते दिख रहे हैं, थोड़े से मैनिपुलेटिव आप हो सकते हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करना चाह सकते हैं। और देखिए कुछ लिब्रास के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं उनकी ऐसी एनर्जीज़ हैं। और देखिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं चीटिंग का भी कार्ड होता है।
और यहाँ पे देखिए सबके लिए चीटिंग डिफ़र कर सकती है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप खुद के साथ ही लिब्राज इतने ऑनेस्ट नहीं हो पा रहे हैं, कहीं आप अपनी ड्रीम्स, अपनी विशेस, अपनी डिज़ायर्स को लेके अगेन मैं कहूँगी ऑनेस्ट नहीं हैं। और देखिए हमने 2022 के स्टार्टिंग में बॉक्स कार्ड में देखा भी था कि कहीं you know आप अपनी ड्रीम्स, अपनी विशेस पे फोकस करना चाह रहे हैं, लेकिन फिर भी आप अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। और देखिए कितनी बारी लोगों की वजह से, सोसाइटी, रिलीजन की वजह से हम अपने आप को बैक सीट पे रखते हैं। कहीं you know हम अपनी विशेस, अपनी डिज़ायर्स को एक्नॉलेज ही नहीं करते हैं और उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स भी नहीं लेते हैं। तो देखिए कुछ लोगों के लिए अगेन लिटरली ये भी रह सकता है और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं कहीं उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स आपके लिए बहुत ग्रेट नहीं हैं। और इस सिनेरियो में लिब्राज मैं आपको कहूँगी कि आप अलर्ट रहें, आप कॉशियस रहें, कॉन्शियस रहें, आप ब्लाइंडली किसी पे भी ट्रस्ट ना करें। देखिए ट्रस्ट तो हमें करना पड़ता है, ट्रस्ट के बगैर काम नहीं चलता है, लेकिन कभी-कभी ना हम बिना सोचे समझे ही ट्रस्ट करते हैं, तो वो अगर आप कर रहे हैं तो ना करें। और देखिए कहीं मिड ऑफ these 4 months के लिए यहाँ पे 5 ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि कहीं कुछ मिस्टेक्स या तो आपसे हुई या फिर चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, और कहीं you know जो चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं उनके ऊपर ही आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। कहीं एक रिग्रेट वाली एनर्जीज़ में हैं, कहीं बहुत ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी कि एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आप रहते हुए दिख रहे हैं। फिर से देखिए हो सकता है कि कुछ चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए कंप्लीशन का कार्ड कहता है कि इन 4 मंथ्स में हो सकता है कि एक फ़ेज़ आपकी लाइफ का एंड हो रहा है और नई बिगनिंग हो रही है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप पुरानी चीज़ों के साथ बहुत अटैच हो रहे हैं, कहीं आप पुरानी चीज़ों को नहीं let go कर पा रहे हैं। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी कि जो भी हो कहीं आप एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में नहीं दिख रहे हैं। और जब भी, भी 5 ऑफ कप्स का कार्ड आता है तो हम यही कहते हैं कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपना फोकस थोड़ा सा उन चीज़ों पे शिफ्ट करें जो आपकी लाइफ में अच्छी हैं, और अगेन देखिए एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड आप लेकर आएँ। और अगर आप इस कार्ड को भी देख पा रहे हैं तो 3 कप ज़रूर you know गिर गए हैं, लेकिन 2 कप अभी भी खड़े हुए हैं। और ये कार्ड का मैसेज यही होता है, ऑल इज़ नॉट लॉस्ट. तो अभी बहुत कुछ है जिस पे फोकस करके आप चीज़ों को बेटर कर सकते हैं। अगर किसी लेवल पे किसी तरीके का नुकसान भी कुछ लिब्रास के लिए हो रहा है, और देखिए अगर इन चीज़ों को आप नहीं ठीक करते हैं या फिर अपने आप को इन एनर्जीज़ में से नहीं निकालते हैं, तो यहाँ पे पेज ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आप इमोशनली लो फील कर सकते हैं, आप काफ़ी सेंटिमेंटल हो सकते हैं।
और कहीं देखिए एक इमेच्योर बिहेवियर भी आपका रह सकता है। यहाँ पे कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि कोई बच्चा आपकी लाइफ में है जिसकी वजह से आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं, या फिर आपकी ही you know childish C energies हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप किसी मैसेज, किसी फ़ोन कॉल या फिर किसी भी चीज़ का वेट कर रहे हैं, वो आपको नहीं मिल रहा है। आप किसी इनविटेशन का वेट कर रहे हैं, किसी न्यूज़ का वेट कर रहे हैं, नहीं मिल रही है और इसलिए आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं। या फिर देखिए इन फोर मंथ्स की एनर्जीज़ बहुत ग्रेट नहीं हैं, इसलिए आप लो फील कर रहे हैं। हालांकि देखिए डीपर लेवल के लिए यहाँ पे सभी पॉजिटिव कार्ड्स हैं। एग्जिस्टेंस अगेन किस्मत के साथ देने की बात करता है और कहीं कंप्लीशन भी एक फेज़ के एंड होने की बात करता है, नई बिगनिंग की बात करता है। तो यहाँ पे देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पुरानी चीज़ों को आप नहीं लेट let go कर पा रहे हैं और नई चीज़ें आपकी लाइफ में आ रही हैं लेकिन आप उनको welcome नहीं कर पा रहे हैं। और लिब्राज, मैंने हमेशा आपको कहा है कि जब तक हम नई चीज़ों को welcome नहीं करते हैं तब तक एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस भी हमारी लाइफ में नहीं आती है। और अगर ऐसा आप भी महसूस करें तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। हालांकि देखिए एंड ऑफ these four months के लिए न्यू विजन का कार्ड कहता है कि आप चीज़ों को लेकर अपना परसेप्शन, अपना नज़रिया बदलना चाह रहे हैं, आप नए सिरे से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, अगेन आप नए नज़रिए से चीज़ों को देखना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है फिर भी आप इमोशनली हंड्रेड परसेंट नहीं फील कर रहे हैं, फिर भी आप लो फील कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी इतने अच्छे कार्ड्स नहीं हैं वो कहीं माइनर आर्काना कार्ड्स हैं, और माइनर आर्काना कार्ड्स कहते हैं कि माइनर ही चीज़ें हो रही हैं जिनको हम कॉन्शियस अवेयरनेस, कॉन्शियस एफर्ट के साथ चेंज कर सकते हैं। और देखिए मेजर आर्काना के कार्ड्स काफ़ी पॉजिटिव हैं जो कि मेजर इवेंट्स के बारे में बात करते हैं, जो कि कहते हैं कि आप कुछ ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। तो फिर से देखिए नटशेल में जो भी चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं या फिर जो भी चीज़ें आपको परेशान कर रही हैं उनको आप ठीक कर सकते हैं, आप अपने आप को इन एनर्जीज़ में से बाहर निकाल सकते हैं। और देखिए ओवरऑल की एनर्जी के लिए अगर हम देखें तो यहाँ पे नो प्लेस लाइक होम का कार्ड है। तो देखिए ये सिक्योर एनर्जीज़ की बात करता है, कहीं स्टेबिलिटी की बात करता है, कहीं कंफर्ट की बात करता है। तो ओवरऑल के लिए देखिए अगेन बहुत कोई बड़े मसले, बहुत बड़े इश्यूज़ नहीं दिख रहे हैं। फिर से देखिए एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी रहती हुई दिख रही है, भले ही आपकी एनर्जीज़ जैसी भी हों। एंड यहाँ पे गाइडेंस के लिए जेंटल का कार्ड कहता है कि इन फोर मंथ्स में अगर आप you know slow and steady ही चीज़ों को डील करते हैं, और वैसे भी देखिए लिब्रास कहते भी हैं slow and steady wins the race. आपने रैबिट और टॉर्टोइज की रेस में देखा भी होगा कि रैबिट बहुत तेज़ी से चलता है और हार जाता है, और टॉर्टोइज कहीं एक ही स्पीड को मेंटेन करता है और वो जीत जाता है। और कुछ ऐसा ही मैसेज इस कार्ड का भी है कि अगेन आपने इम्पल्सिव नहीं होना, आपने जल्दबाजी नहीं करनी है, आपने सब्र रखना है, पेशेंस रखना है। और देखिए जो भी आपके प्लान्स हैं, जो भी आपके माइंड में चल रहा है, बहुत ज़्यादा आप लोगों के साथ शेयर ना करें। आप complete surrender, complete faith universe पे करें, क्योंकि फिर से देखिए यूनिवर्स आपको सपोर्ट कर रहा है, जो भी आपकी एनर्जीज़ हैं, जो भी इन फोर मंथ्स में हो रहा है। तो फिर से मैं कहूँगी कि आप यूनिवर्स पे फेथ रखें, जिस भी गॉड को आप मानते हैं आप उन पे फेथ रखें, और अगर ऐसा आप करेंगे तो इन फोर मंथ्स की एनर्जीज़ को भी आप बहुत बेटर कर पाएंगे। तो लिब्राज, ये था आप लोगों के लिए 2022 के लास्ट के four months, that is September, October, November, December की एनर्जीज।